आगे आ जा सकते हैं situation clause, जिसको हमने क्या नाम दिया था, ओवरऑल हम पहले ही देख चुके हैं, लेकिन थोड़े थोड़े पॉइंट्स हमने देखे थे, अब हम पूरा डिटेल में देख ले रहे हैं। तो एड्रेस क्लॉज क्या होता है? फर्स्टली दो चीजें इसमें मेंशन होता है। फर्स्टली द जुडि, आपका जो जुरिडिक्शन होता है हमारा ऑफ द हाई कोर्ट, यानी जो दायरा है हाई कोर्ट का, high court of state which the registered office situated, मतलब जिस आपका जगह पे, तो जो आपका दायरा है, जुरिडिक्शन है जो आपका, उस जहां पे आपका रहेगा उसका स्टेट है वो बताना है पहले तो आपको। उसके बाद सेकेंडली इट रजिस्टर्ड, जैसे भी रजिस्टर्ड ऑफिस हो जाएगा, वेयर द कंपनी आपका statutory books normally kept and which the notice other communication can be sent, company must have a registered office within a 30 days. मतलब दो चीजें देखना है, एक तो आपको बता देना है सर हमारा ना ये दिल्ली में रहने वाला है ऑफिस, उसके बाद आपको बताना होगा आपके रजिस्टर वगैरह यानी आपके books of account, balance sheet, P and L कहाँ रखोगे, उसका भी एड्रेस बता देना है कि दिल्ली के अंदर हम इस जगह पे रखेंगे, और ये सारी बता दे 30 दिन के अंदर आरओसी को बता देना कि भैया हम ऐसे काम करने वाले हैं। तो जब आपका situation clause में क्या डालना है, दो बातें, एक आपको स्टेट डाल देना है और दूसरा आपका बुक्स ऑफ अकाउंट कहाँ रहेगा, ठीक है। इसके बाद इसको ऑल्टर करना है, भैया चेंज कर सकते हो कि जी चेंज कर सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट मैं इसको भी कहूंगा, तो कहता है शिफ्टिंग, शिफ्टिंग का मतलब बदलना, registered office outside local limit, local limited मतलब शकूरपुर, पीतमपुरा, रानीबाग, यही चलता रहेगा within a city. Town village के अंदर where such office situated required passing, क्या पास करना पड़ेगा सर, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा by company and notice change shall be given to the registered within a 15 दिन के अंदर रजिस्टर्ड को एक मैसेज डाल दो, एक लेटर लिख दो, एक ईमेल कर दो, भैया हमने रजिस्टर चेंज कर दिया है। Who shall be record the same, और रजिस्ट्रार को बोलिए प्लीज अब ये एड्रेस नोट कर लीजिए ताकि कोई मिसलीड दोबारा से ना हो, ठीक है। एक तो ये तरीका है सर। दूसरा क्या है, अगर आप शिफ्टिंग करते हो एड्रेस कहां से, एक रजिस्टर्ड ऑफिस से सेम स्टेट में, सेम स्टेट के अंदर, लेकिन यहां पे आपका रजिस्ट्रार जो होगा कंपनी का वो एक से ज्यादा होगा रजिस्ट्रार। क्या कहता है, registered office within the same state for the jurisdiction of the registered company of the and another registered company, यानी दो है, एक रजिस्टर्ड वन आरओसी, और ये कौन सा है? अनदर, यानी ये कौन सा आरओसी हो गया? दूसरा, यानी दो दो आरओसी। यहाँ पे भी आपको क्या करना है सर? स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना है by the company and the आपका कंफर्म बाय द किससे? रीजनल डायरेक्टर। मैंने बताया था ना जब दो आरओसी होंगे तो कौन आ जाएगा? रीजनल डायरेक्टर। इनसे परमिशन लेके करना है। An application made by the company the regard, इनको भी एप्लीकेशन देना है। The shifting of registered office shall be not allowed if inquiry, अगर आपके ऊपर कोई इंक्वायरी हो रहा हो, कोई इंस्पेक्शन हो रहा हो, कोई इन्वेस्टिगेशन हो रहा हो, has been initiated against the company, अगर कंपनी के खिलाफ कोई केस वेस चल रहा हो ना, तो आप बोलोगे सर एड्रेस बदल लेता है ना भाई, नहीं तो को यहीं रहना पड़ेगा। तो अगर ये सारी काम कर रखे हैं तो नहीं होगा। एनी आपका पेंडिंग, अगर कोई भी आपका पेंडिंग केस वगैरह चल रहा है तो इसमें आपका शिफ्टिंग नहीं होगा। तो देखो अगर आप एक ही स्टेट में हो, एक आरओसी से दूसरे आरओसी के पास जा रहे हो, जो जो उसका एरिया है, उस सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा, आप चेंज तो कर सकते हो लेकिन आरडी का परमिशन ले लो, रीजनल डायरेक्टर का ले लो, लेकिन आप चेंज नहीं कर पाओगे कब, अगर आपके ऊपर कोई केस है, कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, आप कोई डिफॉल्ट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो इसमें से कोई भी वर्ड आपने करा होगा तो आप चेंज नहीं कर पाओगे। समझ में आया? अब इसके बाद हम कहाँ चले जाते हैं, आप शिफ्टिंग ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाओ, अनदर स्टेट में, है ना, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से दिल्ली, उस केस में क्या करना होगा आपको, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करो और अप्रूवल ले लो किससे, सेंट्रल। ये बड़ी बात है, एक एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना एक बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ बहुत लोग परेशान हो सकते हैं, एम्प्लॉय परेशान होगा, क्रेडिटर परेशान होगा। तो स्पेशल रेजोल्यूशन पहले शेयर होल्डर से पास करो, अब सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लो। सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या अप्रूवल लेना है, फॉलोइंग आर आपका प्रिस्क्राइब्ड रूल, कुछ रूल फॉलो करना है जो अप्रूवल लेने जाओगे तो क्या कहता है, एन एप्लीकेशन आपका पर्पस सीकिंग अप्रूवल ऑल्टरनेशन, आपको बताना पड़ेगा कि क्यों आप दूसरे राज्य में जा रहे हो। Memorandum with the regard change place of registered office from one state to another state, union territory भी बोल रहे हैं, जैसे कि कुछ जहाँ पे स्टेट नहीं है union territory. Shall be filed central government along with fees, एक फीस भी देना होगा जो उनका होगा, और आपको क्या क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट क्या एमओए और एओए देना होगा उनको सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्पेशल रेजोल्यूशन का कॉपी देना होगा, क्रेडिटर डेटर होल्डर कितने हैं वो देना पड़ेगा, copy notice serve to the registered chief secretary जो भी है, स्टेट गवर्नमेंट, सेबी, इन सभी से आपने जो अप्रूवल लिया है, बाद में जाइए किसके पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि इन सभी को किसी को कोई ऐतराज ही नहीं है, आप जा रहे हो यहाँ से चेंज करके, तो मैं रोकने वाला क्या कौन हूँ, ये परमिशन दे देगा आपको, जाओ आप अपना नेम चेंज कर लो। इसके बाद क्या करना होगा सर, नेम चेंज करने के बाद यहाँ लिखा नहीं है, आपको क्या करना पड़ेगा, पुराने आरओसी को भी एक आपको विद इन अ 15 डेज पुराने आरओसी को भी आपको क्या देना पड़ेगा सर कि हम अपना नाम चेंज कर रहे हैं, यहाँ से शिफ्ट एड्रेस चेंज कर रहे हैं, शिफ्ट कर रहे हैं, और नए आरओसी को भी आपको सारी डिटेल दे देनी होगी। वो मैं नोट्स के अंदर पूरा मेंशन कर दूँगा, यहाँ पे नोट्स पे मोटी-मोटी बातें हम बात कर रहे हैं।